Look at these field lines, these electric field lines. ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कितनी अच्छी दिख रही है, मतलब क्या फैसिनेटिंग है इस बाय अ पॉजिटिव चार्ज। अगर इस पॉजिटिव चार्ज को हम इधर रोटेट करें, इधर नीचे ले जाए तो फील्ड लाइंस की भी डायरेक्शन चेंज हो जाती है, इनका ओरिएंटेशन चेंज हो जाता है। जिस तरीके से हम इसको ऊपर लेते हुए जाएँ तो आप देखोगे कि इसके जो डायरेक्शंस हैं, जो इसके मूवमेंट्स हैं वो चेंज होने जा रहे हैं, यानी इसके ओरिएंटेशन चेंज हो रहे हैं। अगर आप इसको ऐसे मूवमेंट करोगे तो ये किस तरीके से ये अफेक्ट कर रहा है। हाउ ब्यूटीफुल इज़ दिस कि आपका ये किस तरीके से एक पॉजिटिव चार्ज है वो अपनी फील्ड लाइंस को किस तरीके से वेरिएशन क्रिएट कर रहा है। तो आज हम इसी के बारे में जानेंगे कि Electric Potential क्या होता है और फील्ड लाइंस के बारे में थोड़ा हम समझेंगे और साथ में Potential Difference, इक्विपोटेंशियल सरफेसेस के बारे में हम जानेंगे। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Electric Potential की। Electric Potential आपका क्या होता है? What is an electric potential? जैसे कि आप जानते हैं Electric Potential क्या होता है, ये आपको समझना है। सपोज करते हैं कि आपके पास किसी भी तरह की एक बॉल है, तो सपोज करते हैं this one is your ball, ये आपकी कोई भी एक बॉल है, सपोज करते हैं दिस इज योर बॉल, और इसको आपने यहाँ पे ग्राउंड से ऐसे रखा हुआ है। अभी आपने इसको होल्ड अप करा हुआ है, यानी अभी आपने इसको होल्ड कर रखा है अपने हाथों से, इस तरीके से इसको ऐसे पकड़ के अपने हैंड से रखा हुआ है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक की कुछ हाइट है, there is something H you can say. तो इस पॉइंट पर अगर मैं इसका नाम दे दूँ, ये पॉइंट ए है, इस पॉइंट पे जो एनर्जी अभी सेव है, जो एनर्जी स्टोर है, दैट्स योर Potential Energy. और जैसे ही आप अपने हैंड्स को यहाँ से रिमूव करते हो तो ये बॉल नीचे की तरफ जाती है और ये काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। तो यानी आपकी जो Potential Energy जो स्टोर थी वो काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो गई, क्योंकि ये बॉल थी वो नीचे आते वक्त एक्सेलरेशन करते हुए आई नीचे। तो इसी तरीके से अगर आप मैं को मैं एक और क्वेश्चन पूछूं कि इस पॉइंट पे, यानी आपका ये जो पॉइंट ए है, इस पे जो Potential है इस बॉल का वो क्या है। सपोज करते हैं ये Potential कैरी करती है, इसके पास जो Potential है वो फिलहाल के लिए हम मान लेते हैं कि हंड्रेड जूल है पर केजी।
यानी पर केजी, यानी इतने केजी पर ये 100 जूल कैरी करती है। अगर इस बॉल का वेट मान लेते हैं 3 केजी की ये बॉल है, 3 केजी तो ज़्यादा हो गया, मान लेते हैं 2 केजी की ये बॉल है, तो ये फिर इसकी एनर्जी 200 हो जाएगी। तो इस तरीके से हम डिफाइन कर सकते हैं what is that potential. तो आप Potential को डिफाइन कर सकते हो कि इस पॉइंट पे ये इसकी Potential Energy पर मास कितना हुआ, ये Potential कहलाता है। इन द सेम मैनर, इसी तरीके से हमारे पास Electric Potential भी आता है। जी हाँ, हम, हम बात करेंगे कि what is an Electric Potential, कि Electric Potential क्या होता है। सपोज करते हैं कि ये आपका कोई चार्ज है, this one is your charge. अभी ये हमारे पास जो चार्ज है, तो इस वक्त सपोज करते हैं इसके अराउंड कोई भी चार्ज नहीं है, इस जस्ट ये पूरे यूनिवर्स में इकलौता चार्ज है, एज्यूम दैट। इसकी कुछ फील्ड लाइंस भी होगी। तो सपोज करते हैं इस पॉइंट पे जो एनर्जी होगी, यानी इस पॉइंट पे मान लेते हैं इसका जो Potential होगा, मान लेते हैं इस पॉइंट पे ये वी ए जो Potential होगा वो इस बात पे डिपेंड करता है कि कितने एनर्जी ये स्टोर करता है एक पर्टिकुलर चार्ज से। तो मान लेते हैं इसके पास 100 किलो जूल है over 1 coulomb charge, so that's it defined. तो सपोज करते हैं कि हम इतना हिस्सा लेते हैं, सपोज करते हैं हम इतना हिस्सा लेते हैं और इसके अंदर हम एक और चार्ज को ऐसे रख देते हैं। सपोज करते हैं हम एक और चार्ज रख देते हैं, तो अब इस पूरे सिस्टम पे कितना Potential हो गया, एक 100 इसका 100 इसका, यानी 200 किलो जूल हो गए बाय that टू charges के। एक, एक रफली आइडिया हम ले रहे हैं, ठीक है, कि इस पूरे पॉइंट पर ये जो Potential हो गया ये इसको डिफाइन कर रहा है कि ये इसका इतना Potential को हम डिफाइन करते हैं। तो basically what is a Potential is, you have Potential is equal to Potential Energy per unit charge. So अगर आप इसको लिखोगे U by Q, ये आपका होता है that's your Electric Potential of any point due to any charges, यानी एक Electric Potential है किसी भी पॉइंट पे किसी भी चार्ज या charges द्वारा। अब हम बात कर लेते हैं एक Potential Difference के बारे में कि what is a Potential Difference. तो आपने काफ़ी सुना होगा कि Potential Difference क्या होता है, तो हम बात करने वाले हैं Potential Difference क्या होता है, और हम बात करेंगे साथ में Negative Potential के बारे में भी। तो हम Potential Difference और negative Potential दोनों के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात जो करने वाले हैं वो है आपके पास what is an Potential difference. तो हम Potential Difference के बीच के टर्म को आइडेंटिफाई करते हैं। सपोज दैट कि आपके पास कोई भी एक नंबर लाइन है, तो ये इस तरीके की आपकी ये नंबर लाइन है, तो दिस योर नंबर लाइन। और इस नंबर लाइन पे सपोज करते हैं कि मैंने यहाँ पर एक चला, ठीक है, इस पॉइंट पे ए, फिर थोड़ा ये आगे गया इस तरीके से, फिर ये हो गया बी, फिर ये उसके बाद ये थोड़ा सा और आगे गया, फिर ये पॉइंट हो गया इस तरीके से सी, फिर ये थोड़ा और आगे गया तो ये वाला पॉइंट हो गया डी। तो सपोज करते हैं कि इस पॉइंट पर आपकी टोटल डिस्टेंस क्या होगी, तो आप लिखोगे इस पॉइंट पर डी पे, यानी जो आपने टोटल यहाँ से लेके ये डिस्टेंस सी डी, यहाँ से लेके ये डिस्टेंस सी बी, यहाँ से लेके ये डिस्टेंस ए बी, और सपोज करते हैं ये पीछे से ए बी से आप ओरिजिन से जा रहे हो तो ओ ए। तो दैट्स बेसिकली अ रफली आइडिया आपको मिला कि इस पॉइंट पर ये इस पूरे Potential का सम हो गया। इसको हम एक और ऐसे एग्जांपल से समझते हैं कि सपोज करते हैं कि आपके पास कोई ये मान लेते हैं this is your, sorry let me select the pen, तो ये आपके पास एक ग्राउंड है, तो ये आपके पास रफली ग्राउंड है और आपने ऊपर एक बॉल को ऐसे ले रखा है, तो दिस इज योर बॉल। और सपोज करते हैं कि मैं यहाँ पे बीच में एक ऑब्स्टेकल क्रिएट करता हूँ, तो दिस इज माई ऑब्स्टेकल। और सपोज करते हैं कि थोड़े टाइम बाद क्या होता है कि ये जो बॉल होती है मेरी, ठीक है, ये जो बॉल होती है वो थोड़े टाइम बाद इधर आ जाती है। अब मान लेते हैं इस पॉइंट पे Potential क्या होगी V A, and suppose that इस पॉइंट पे मेरी Potential क्या होगी वी बी। तो आप ये एनालाइज करोगे क्योंकि यहाँ पर हाइट ज़्यादा थी, क्योंकि हाइट इधर ज़्यादा है और ये वाली इसको मान लेते हैं एच वन और ये वाली हाइट है हमारी एच टू, तो वी नो दैट कि आपकी जो एच वन की हाइट है वो एच टू से ज़्यादा है, तो दैट मीन्स कि यहाँ पर Potential आपकी ज़्यादा होगी इसके मुकाबले में, यानी यहाँ पर Potential आपकी थोड़ी सी कम होगी। तो वी कैन इजीली से कि आपकी जो वी ए है वो ग्रेटर देन है आपके वी बी से, यानी इस पर पॉइंट पर आपकी Potential ज़्यादा होगी। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं वी ए जो होगा, ये जो Potential होगी वो बराबर होगी वी बी और प्लस मान लेते हैं इतना कुछ इन यहाँ से लेके यहाँ तक का एक Potential मान लेते हैं, मान लेते हैं फाइव वोल्ट करके, ठीक है। तो, अ, आपका वी बी आप किस तरीके से लिख सकते हो, V A minus five V B. तो ये आपका एक Potential Difference हो गया कि इस पॉइंट पर जो Potential Difference है वो यहाँ का, ठीक है, इस रेड वन और आपका इसना, इन दोनों के बीच का जो डिफरेंसेस है, तो ये आपका बेसिकली एक Potential Difference को आइडेंटिफाई करता है। So that's you can say the what is the Potential Difference. आपने एक और चीज़ को देखा होगा, एक और चीज़ आपने समझी होगी कि सपोज करते हैं हम कोई भी एक सर्किट बनाते हैं, तो मान लेते हैं ये हमारे पास सर्किट है, ठीक है, ये पॉजिटिव टर्मिनल फिर एंड में इस तरीके से आपको लेके चलना है और यहाँ पर हम कोई सा भी एक इस तरीके से एक बल्ब वगैरह लगा देते हैं। तो दिस इज़ our bulb और ये ग्लो करता है। तो सपोज करते हैं कि यहाँ पर है ना हम एक, अ, वोल्ट मीटर को सेट कर देते हैं। यहाँ से हमने वायरिंग करी और यहाँ पे हमने वोल्ट मीटर को ऐसे सेट कर दिया, ठीक है। तो दैट्स अ बेसिक, ये आपको पता होगा, आपने क्लास टेंथ में पढ़ा होगा। तो इस पॉइंट पर ये जो ये वाला पॉइंट है इसको मान लेते हैं ए, तो इस पॉइंट पर आपका Potential कितना है और ये जो दूसरा पॉइंट है आपके पास बी, इस पॉइंट पे क्या Potential है। तो वी ए पे कितना है और वी बी पे कितना है, इन दोनों के Potential Difference को जो मेजर करता है दैट्स योर वोल्ट मीटर। तो यहीं से हमें एक वोल्ट मीटर की जो डेफिनेशन है जो वी लिख कर एक सामने उभर कर आती है कि what exactly a volt meter, uh, does. एक वोल्ट मीटर क्या करता है कि जो आपके बैटरी के दोनों पॉइंट्स हैं इन दोनों के बीच का जो Potential है उसको ये आइडेंटिफाई करता है। तो इसी को हम एक Potential Difference कहते हैं। तो आई होप ये आपको यहाँ तक क्लियर हो गया। तो अब हम अगले टॉपिक पे के ऊपर चलते हैं जो कि हमारा what is a basically a Potential Energy, कि एक Potential Energy होती क्या है। तो what is basically your Potential Energy. तो अब हम बात करने वाले हैं कि आपकी जो Potential Energy है वो होती क्या है। तो Potential Energy, तो जैसे ही हमने पहले भी देखा था energy possessed by the rest objects, यानी वो एनर्जी जो कि रुकी हुई है, मूव नहीं कर रही है, उनसे जो एनर्जी निकलती है वो आपकी, अ, रेस्ट ऑब्जेक्ट्स होती है, उससे जो एनर्जी निकलती है वो आपकी Potential Energy होती है। ओके, तो सपोज करते हैं कि ये एक ऑब्जेक्ट है, ये आपका पास बॉल है, तो सपोज करते हैं this one is your ball. तो ये आपके पास एक बॉल है और आपने बेसिकली इसको ग्राउंड पे ऐसे रखा हुआ है। तो ये आपके पास इस तरीके से, ये आपके पास ये ग्राउंड है। सो, अभी आप इस पॉइंट पे जो एनर्जी सेव है वो Potential Energy पर है और यही एनर्जी कन्वर्ट होके किसमें हो गई है, काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो गई है। तो इस पॉइंट को हम ऐसे डिफाइन कर लेते हैं, ये जो एक पॉइंट है इसको नाम देते हैं वी ए। अभी इस पॉइंट पे जो एनर्जी है, ये जो Potential है वो है Potential एट ए, और इस पॉइंट का हम नाम देते हैं, सपोज करते हैं इसका नाम दे देते हैं हम इसको बी नाम देते हैं, और ये हमारे पास ए हो गया, ठीक है। तो ये हो गया आपके पास U A minus U B divided by some charge, ठीक है, क्योंकि ये कुछ चार्ज की वजह से दैट्स Potential Difference इन दोनों के बीच। यहाँ पे सपोज करते हैं किसी तरीके का चार्ज, मतलब इसको हम एज अ समझ रहे हैं अभी, ठीक है। तो आप इसको बेसिकली समझ सकते हो कि जैसे ये एक पॉइंट है प्लस क्यू चार्ज वो यहाँ पर है और मान लेते हैं यहाँ से लेके यहाँ पर आया, तो ये ए पॉइंट है और एक ये बी पॉइंट है, तो यहाँ पे कितनी Potential Energy है और यहाँ पे कितनी Potential Energy है और इन दोनों का डिफरेंस पर ओवर दैट चार्ज, तो बेसिकली ये डिफाइन करता है। तो हमने इसके हेल्प से एक बेसिकली एक सिंपल डायग्राम है, इसके हेल्प से हमने इसको समझा। तो आप ये देखोगे कि यही Potential Energy आपकी काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है, तो that Potential Energy converted into the kinetic energy, यानी जो बेसिकली आपकी काइनेटिक एनर्जी जो आपने गेन करी है ए से बी पे जाने के लिए, ठीक है, यानी ए से बी पर इस तरफ जाने के लिए आप ऐसे समझ सकते हो या फिर इस पॉइंट से ऐसे समझ सकते हो basic, so divided by Q, so that's basically your kinetic energy. तो what a kinetic energy is, that's your work done. जो आपने ये काम करा, आप यहाँ से लेके इसको मूव करके गए, ये इस तरीके से मूव करते हुए गया, तो that's your work done V A W A B divided by Q. So that's your simply a definition of your electric potential की आपको एक तरीके से एक डेफिनेशन मिल गई इस तरीके से। सपोज करते हैं कि आपके पास ये वी ए है, अगर आप Work done करते हो बी से आप ए की तरफ ले जाने के लिए, सपोज करते हो आप बी से ए की तरफ जा रहे हो तो आपको ग्रेविटी के अगेंस्ट काम कर रहे हो, या फिर ये जो पॉइंट है इससे आप इस तरफ जा रहे हो, तब क्या होगा, तब डब्ल्यू बी ए इस पॉइंट पर आप इस पॉइंट की तरफ जा रहे हो तो आपका साइन नेगेटिव हो जाएगा एंड क्यू हो जाएगा। सो दैट्स बेसिकली आपको एक आइडिया मिल गया होगा किस तरीके से आप Potential Energy को डिफाइन करते हो। अब हम एक और अगली कुछ सिस्टम्स देखेंगे, कुछ चीज़ें देखेंगे। अब हम कुछ सिस्टम्स के बारे में स्टडी करने वाले हैं, ठीक है। तो सम सिस्टम्स और आप लिख सकते हो, अ, कॉन्फ़िगरेशंस। तो हम कुछ कॉन्फ़िगरेशंस या फिर सिस्टम्स की स्टडी करने वाले हैं। तो हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, हम एक किसी भी पॉइंट पर हम P से Q की तरफ इस तरीके से जाने वाले हैं, ठीक है, P से Q की तरफ जाने वाले हैं। तो सपोज करते हैं कि ये हमारे पास एक पॉजिटिव टेस्ट चार्ज है, तो ये आपके पास एक सोर्स चार्ज है, this is your source charge, ठीक है, ये आपके पास जो है ये आपके पास सोर्स चार्ज है, तो this is your source charge. और यहाँ पर हम रख देते हैं एक टेस्ट चार्ज, ऐसे रख देते हैं, तो this is our test charge. अब आपको ये चीज़ आपको पता होगी, एंड हाँ आपको एक और चीज़ देखनी है कि आपको इधर P से एंड Q की तरफ ले जाना है।
यह है P और यह है Q। And you know that कि जो अब आप ये देखोगे कि जो आपकी जो फील्ड लाइंस है, जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस है, यानी पॉजिटिव से इस तरफ जाएगी और इसके बीच में रिपल्सन भी हो रहा है, तो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस की डायरेक्शन होगी इस तरफ हो रही है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस की डायरेक्शन। और आप P से Q की तरफ जा रहे हो, यानी आपका जो वर्क है वो बेसिकली हो रहा है इस डायरेक्शन में, यानी ये जो आपका वर्क है इस डायरेक्शन में कर रहे हो, तो you are actually doing the work in the opposite direction of that electric field lines, कि आप काम कर रहे हो इलेक्ट्रिक जो फील्ड लाइंस है इसकी अपोजिट डायरेक्शन में। और आप यहाँ पर एक चीज़ और दे सकते हो, यहाँ पर अभी ये जो टेस्ट चार्ज है यहाँ पर इसका जो Potential है इस पॉइंट P पे ज़्यादा होगा, ठीक है, और इसको मान लेते हैं हम A, और इस P A पर जैसे कि सपोज करते हैं कि एक बॉल है, इसको आप नीचे गिराते हो तो यहाँ पे Potential इसका ज़्यादा है और यहाँ पे Potential कम है, क्योंकि अब इसे, अ, गिरने के लिए काफ़ी कम वो मिलेगा। जैसे ही आप इस चार्ज को यहाँ पे लेकर आओगे, ठीक है, तो इसकी फील्ड लाइंस, जैसे कि ये टेस्ट चार्ज है, आप इसको यहाँ पे लेकर आ रहे हो तो इसकी फील्ड लाइंस इसको रिपल्सन करेगी और अपने आप एसेलरेट होते हुए इधर जाएगा। तो यानी इस साइड में आपको Potential ज़्यादा मिलेगी और यहाँ से दूर हो जाएगा तो Potential कम हो जाएगी, ठीक है। जैसे कि आप एक हाइट पे एक वाटर रखते हो, जैसे कि आपने डैम बना दिया है और जैसे ही ऊपर से पानी गिराते हो तो काफ़ी जितनी ज़्यादा हाइट पे लेके जाओगे उतनी ज़्यादा वहाँ से पानी स्पीड में गिरता हुआ जाएगा। जितनी आप ऊंचाई पे बॉल लेके जाओगे उतनी नीचे की तरफ ये ग्रेविटी लगेगी और ये, अ, ग्राउंड पे नीचे हिट करेगा। इसी तरीके से जितना क्लोज आप इस टेस्ट चार्ज को इस सोर्स चार्ज के पास लेके जाओगे उतना ही स्पीड से ये इसको रिपल्सन करेगा। तो आप P से Q लेके जा रहे हो, यानी आप जो बेसिकली वर्क कर रहे हो P से Q ले जाने पर वो आप पॉजिटिव वर्क कर रहे हो, यानी you are doing some work. और जो वर्क है जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस द्वारा हो रहा है, जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस द्वारा हो रहा है वो नेगेटिव हो रहा है, क्योंकि ये इस तरफ आ रहा है और ये इसकी अपोजिट डायरेक्शन में इसको लेते हुए जा रहा है। अब हम एक दूसरा सिस्टम देखते हैं। अब इस सिस्टम में हम क्या करते हैं कि हम अपना एक नेगेटिव चार्ज रखते हैं, ठीक है। ये आपका नेगेटिव, ये आपके पास सोर्स चार्ज है एंड हम एक पॉजिटिव चार्ज को इसकी तरफ लेकर आते हैं। तो ये हमारे पास पॉइंट है P और ये वाला पॉइंट है Q। तो अब आप ये देखोगे ये जो आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, यानी ये जो फील्ड लाइंस है ये इसकी तरफ है, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड की जो डायरेक्शन है वो बेसिकली आपकी इस तरफ है। तो आप जितना पास में अगर इसको लेके आ जाओगे तो ये अट्रैक्शन एकदम बहुत ज़्यादा हो जाएगा और यहाँ पे कुछ आपको मूवमेंट देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन जैसे आप दूर पे लेके जाओगे ये इस पे अट्रैक्ट होता हुआ इस तरीके से मूवमेंट एसेलरेशन होता हुआ इस तरफ आ जाएगा और आप P से Q की तरफ बढ़ रहे हो, इस तरीके से P की तरफ बढ़ रहे हो, यानी उसी डायरेक्शन में उसी जो फील्ड लाइंस है, जो आपको मैं इधर पहले नो-, नोटेशन लिख दूँ, ये आपकी जो फील्ड लाइंस है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इसी डायरेक्शन में है और आप इसी डायरेक्शन में काम कर रहे हो, ठीक है। तो आपका जो ये वर्क है, बेसिकली आपका जो वर्क है P से Q में, वो फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस की ही डायरेक्शन में है, यानी आप नेगेटिव वर्क कर रहे हो और जो आपका जो, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड है वो आपका पॉजिटिव वर्क कर रहा है। तो इस तरीके से आप चीज़ों को समझ सकते हो कि कब आपका पॉजिटिव वर्क होता है, कब आपका नेगेटिव करता है। जनरली जब हम जो भी फील्ड लाइंस है उसकी अपोजिट डायरेक्शन में काम करते हैं तो हमारा पॉजिटिव वर्क होता है। तो इस चीज़ को आपको याद रखना है। तो दैट्स अ बेसिक कंसेप्ट। अब हम एक शॉर्ट सी Derivation करने वाले हैं। So we are doing some interesting derivation. तो हम अब Electric Potential Energy की एक मज़ेदार सी Derivation करने वाली हैं और इसमें हमें काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो इसको करते हैं। तो सपोज करते हैं कि हमारे पास एक पॉजिटिव टेस्ट चार्ज है, this is your positive test charge. इसको मान लेते हैं Q one, uh, sorry, source, source charge है, और यहाँ पर हमारे पास मान लेते हैं एक दूसरा चार्जेस है, हम एक दूसरा चार्ज ले लेते हैं, यहाँ पर एक पॉजिटिव चार्ज है इस तरीके से, यह है Q2। अब हम यहाँ पर ये देख सकते हैं कि सपोज करते हैं, अ, इसकी यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस सपोज कर लेते हैं, ये पूरी डिस्टेंस है, ले लेते हैं हम आर, और ये जो टेस्ट चार्ज है ये सपोज करते हैं यहाँ से लेके थोड़ा सा इस तरफ गया, यानी ये ए है और ये बी हल्का सा थोड़ा सा आगे गया, तो इतनी डिस्टेंस को हम मान लेते हैं डी आर। तो दैट्स आवर सिंपली डिस्टेंस, हम इसको मान लेते हैं डी आर। तो वी नो दैट कि हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है, हमारी जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो होती है आपके पास के, एंड अगर आप Q1 की बात करें इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो Q2 एक्सपीरियंस कर रहा है by Q1 by your R square. So that's basically अगर आप फोर्स की बात करोगे तो फोर्स जो लग रहा है, यानी आपके पास जो फोर्स लग रहा है, फोर्स ये जो सोर्स चार्ज है आपके जो टेस्ट चार्ज Q2 पर है, यानी Q1 चार्ज है Q2 पर एक फोर्स क्रिएट कर रहा है, तो F is equal to basically हो जाएगा E इंटू में किस पे लग रहा है ये Q2 के ऊपर लग रहा है, तो दैट्स बेसिकली योर दिस वन। तो K Q1 Q2 by R square, simply आपके पास ये फोर्स हो गया है।
और यहाँ से लेके यहाँ तक जब ए से लेके बी तक गया तो कुछ वर्क करा है इसने, तो we can say that it's a some kind of work. तो हम डी डब्ल्यू नोटेट, अ, डोनेट करते हैं एंड ये एफ इंटू डी आर हम इसको वेक्टर से ऐसे डिफाइन करते हैं। So what we can do here कि हम यहाँ पर एक इंटीग्रल कर देते हैं इस तरीके से, और अभी हम इसकी जो वैल्यू है एफ की ये वो पुट करते हैं, और K Q one Q two by R square into D R. आप इसको इंटीग्रल, तो ये के क्यू वन क्यू टू ये आपका बेसिकली कांस्टेंट वैल्यू है, इसको आप अंदर ले सकते हो और जो आपके पास वेरिएबल है आप उसको बाहर कर सकते हो इस तरीके से। काफ़ी सिंपल है। आप वर्क को सिंपली आप डब्ल्यू लिख सकते हो तो ये आ जाएगा एंड your के क्यू वन क्यू टू। अब आप इसका इंटीग्रल कर सकते हो, तो ये आपके पास जो इंटीग्रल कर कर आएगा यहाँ पर सिंपली हो जाएगा आपका माइनस टू प्लस वन, ये इस तरीके से हो जाएगा, ये are to the power one हो जाएगा, ठीक है। सिंपली ये इस तरीके से आप इसको डिफाइन कर सकते हो। तो F W is equal to में के Q one Q two by R. अब ये आपके पास एक एक्सप्रेशन हो गया, तो ये आपके पास एक एक्सप्रेशन निकल कर आ गया है। सो दैट्स बेसिकली योर एक्सप्रेशन। तो आप देखोगे ये वर्क हो रहा है, ये नेगेटिव वर्क हो रहा है। किस तरीके से नेगेटिव वर्क हो रहा है? क्योंकि ये जो फील्ड लाइंस थी वो इसको रिपल्शन कर रही थी, इस डायरेक्शन में जा रही थी, और वर्क भी इसी डायरेक्शन में हो रहा, इसी डायरेक्शन में हो रहा है। तो इसका मतलब है फील्ड लाइंस की ही डायरेक्शन में आप वर्क कर रहे हो तो आपका नेगेटिव वर्क हो जाएगा, जो कि हमने सिस्टम ऑफ जो अभी इससे पहले पढ़ा था कॉन्फ़िगरेशन सिस्टम ऑफ charges के बारे में कि किस तरीके से कहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव वर्क होता है। अगर ये आपका ए से इस डायरेक्शन में यानी जो फील्ड लाइंस है इसकी अपोजिट डायरेक्शन की तरफ जाता तब आपका ये वर्क पॉजिटिव होता। तो यहाँ से हम सिंपली एक आइडिया ले भी हमने समझ लिया ये किस तरीके से जो डायरेक्शंस है साइन नोटेशन है वर्क करती है। अब हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक के ऊपर। So we will do our next topic, और ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है। इस पे हम फाइंड आउट करेंगे electric potential from multiple charges. तो हम multiple charges से आप Electric Potential आप डिफाइन करोगे। तो सपोज करते हैं कि आपके पास तीन charges है, तो एक है प्लस चार्ज, इस पे मान लेते हैं वन माइक्रोकुलाम है, एक आपके पास दूसरा charges है ये, इसके ऊपर मान लेते हैं फाइव माइक्रोकुलाम है, एंड आपके पास एक तीसरा चार्ज है जिसके ऊपर ये है, जिसके ऊपर टू माइक्रोकुलाम है। अब यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस मान लेते हैं कि हो रही है आपके पास फोर मीटर, एंड इस पॉइंट से लेके वन माइक्रोकुलाम से लेके फाइव माइक्रोकुलाम की जो डिस्टेंस है, मान लेते हैं ये हो रही है थ्री मीटर। एंड आपके पास एक कोई पॉइंट दे रखा है, ये है पॉइंट P, एंड इस पॉइंट P पर आपको Potential निकालना है, what will be your potential at point P। तो ये भी बेसिकली आपके पास थ्री मीटर हो जाएगा और ये भी बेसिकली आपके पास फोर मीटर हो जाएगा। तो दैट सिंपल है। तो सबसे पहले हम जो निकालेंगे वो ये निकालेंगे what will be your potential due to plus one microcoulomb charge से क्या होगा। तो के फॉर्मूले के हिसाब से Q डिवाइडेड बाय R, ये हमने Electric Potential निकाला है। फिर से अगर याद हो तो V is equal to में U बाई Q होता है, ठीक है, ये हमने पढ़ा था। और आपने ये U जो निकाला था वो निकाला था आपने K Q वन मान लेते हैं Q टू, और ये टेस्ट किसी टेस्ट चार्ट के थ्रू हो तो Q वन, तो इसके K Q टू और ये नीचे R, तो इस तरीके से डिवाइड बाय R। तो ये आपने बेसिकली निकाला था, ठीक है। तो ये आपका Potential इस तरीके से निकल कर आ गया है। तो अब इसको सॉल्व करते हैं तो आपके पास K की वैल्यू होती है नाइन इंटू में ten to the power nine newton metre square पर कूलाम स्क्वायर, ठीक है, ये लिख देते हैं। तो मैं इसको न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम स्क्वायर। इसी तरह Q की जो वैल्यू है वो वन माइक्रो कूलाम है, तो वन इंटू में ten to the power minus six coulomb हो जाएगा। और जो रेडियस है वो आपको दे रखा है कितना, यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस है फोर मीटर। अब आप क्या करोगे, मीटर से मीटर को ऐसे क्रॉस कर दोगे, कूलाम का ये हट जाएगा, तो आपके पास जो बेसिक आ जाएगा वो आएगा two thousand two hundred two fifty. और ये न्यूटन मीटर जो है ये आपके पास एक एनर्जी होती है जिसे हम जूल कहते हैं पर कूलाम। तो बेसिकली आपको ये मिल गया इस पॉइंट पे जो Potential है due to one microcoulomb charge के, वो दो हज़ार दो सौ पचास जूल पर कूलाम चार्ज की वजह से हो रहा है। इसी तरीके से आप अगला आप निकालोगे what will be your electric potential due to plus five microcoulomb. तो मैंने इसको सॉल्व करके रखा है, इसी तरीके से निकालोगे तो ये नाइन थाउजेंड जूल पर कूलाम आएगा। और एक अगला है what will be your potential due to minus two micro coulomb के द्वारा आप निकालोगे, तो मैंने इसको सॉल्व करा है तो ये माइनस सिक्स thousand joule per coulomb. तो जो आप ये भी देख रहे हो कि जो पॉजिटिव charges हैं पॉजिटिव Potential क्रिएट करते हैं और नेगेटिव charges आपके negative potential क्रिएट करते हैं। तो अब इस पॉइंट P पर क्या होगा, तो आपको बेसिकली कुछ नहीं करना है, एक सिंपल सा ये रखना है कि जो Electric Potential जो होती है ये आपकी स्केलर क्वांटिटी होती है, यानी वेक्टर क्वांटिटी नहीं होती। यानी आपको कुछ इस तरीके से इसको वेक्टर फॉर्म में रिजॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली आप इन सबको ऐड कर दो तो your electric potential at P will be potential due to 1 microcoulomb charge plus your potential due to, uh, इसको मैं उसी पेन से करूं तो ज़्यादा बेटर होगा। So electric potential at P is due to potential, electric potential by 1 microcoulomb charge plus electric potential due to plus, sorry, plus electric potential due to plus 5 microcoulomb charge and plus electric potential due to minus 2 microcoulomb charge. आप इन सबको ऐड कर दोगे, इन सब की वैल्यू ये आ जाएगी 2250, फिर प्लस, फिर 9000, फिर उसके बाद माइनस 6000। और अब जब आप इसको सॉल्व करोगे तो जो आपके पास आंसर आएगा तो your answer will be something like 5250 joule per coulomb. So that will be your electric potential at point P. तो ये आपके पास आंसर आ जाएगा 5250 जूल पर कूलम। तो ये आपको एक बेसिकली आइडिया मिल गया होगा। अब हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक के ऊपर जो और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। हमारा अगला टॉपिक है electric potential due to a dipole. तो आपने मेरी पुरानी वाली वीडियो देखी होगी dipole के बारे में, जिसमें मैंने बताया था dipole बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत ब्यूटीफुल और बहुत अच्छे होते हैं और उनकी अलग ही एक ब्यूटी है फिजिक्स के अंदर की, और उनका एक अलग रोल प्ले होता है। तो अगर ने आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप वो वीडियो देख सकते हैं, electric potential due to dipole, इसके बारे में हम समझेंगे और ये भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो सिंपली आप ये देखोगे कि आपके पास जो इलेक्ट्रिक dipole की अगर हम बात करें तो ये आपके पास है नेगेटिव चार्ज और ये वाला है आपके पास पॉजिटिव चार्ज है। एंड यहाँ से लेके नेगेटिव चार्ज से और पॉजिटिव चार्ज के बीच की जो डिस्टेंस है वो हम ले लेते हैं, मान लेते हैं टू ए ले लेते हैं। This is your two A distance. और ये जो पॉइंट है आपके पास, ये this one your point is point P. तो ये वाला पॉइंट है आपके पास पॉइंट पी। तो अब हम डिस्टेंस यहाँ से सेंटर से लेते हैं तो कुछ हम इस तरीके से लेते हैं, इस तरीके से ये आपकी डिस्टेंस है, तो इसको हम मान लेते हैं आर, और ये वाली पॉइंट है इसको यहाँ से लेके यहाँ तक हम ले लेते हैं, this is your R one and this one your distance, और इस वाले डिस्टेंस को हम ले लेते हैं यहाँ से, कुछ इसको नाम दे देते हैं आर टू दे देते हैं, ठीक है, ये आपके पास आर टू हो जाएगा। तो इसको मैं नाम दे देता हूँ this is your R two. तो ये डिस्टेंस आपको याद होगा, मैंने पहले भी आपको बताया था कि जब आप किसी dipole को देखोगे या डिस्टेंस देखो तो ये dipole का ये एक पॉइंट है, ये एक पॉइंट है, आप दूसरे को देखो तो कहीं भी किसी पॉइंट से देखो और बहुत ही इनफाइनाइट जगह से आप इसको देखोगे, बहुत ही दूर से इस पॉइंट पी पर या फिर कहीं पर ऐसे डोनेट करोगे तो चाहे आप डिस्टेंस सेंटर से लो चाहे आप यहाँ से लो, इट डजेंट मैटर, क्योंकि ये dipole है और dipole की ब्यूटी ये होती है कि जिसकी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स है कुछ इस तरीके से मर्जिंग आपको देखने को मिलती है। तो that's one of your the beauty of the dipole. तो ये dipole की इस तरीके से ब्यूटी होती है जो हमने पिछले वीडियोस में देखी थी। तो इसी को हम, अ, इसीलिए हमने जो इस डिस्टेंसेस है इस तरीके से एक सेंटर में लिया है और एक डिस्टेंस हमने कॉर्नर से इस तरीके से लिया है। तो अब हम इस derivation को सॉल्व करते हैं। So first we do what will be your electric potential, यानी आपकी जो Electric Potential क्या होगी। So what will be your electric potential at point P. तो इस पॉइंट P पे जो Electric Potential होगी वो due to the negative charge and due to the positive charge. तो simply your electric potential due to the, uh, negative charge plus में electric potential due to your positive charge. तो ये ले लेते हैं। सो, अब इसको सॉल्व करते हैं सिंपली। तो V P is equal to, अब हम करते हैं इसको, ठीक है। तो ये आपके पास माइनस के, सॉरी इसको मैं डिफरेंट कलर से लूँ, उसी कलर से लूँ तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो माइनस के क्यू, क्योंकि क्यू आपका नेगेटिव है तो नेगेटिव वैल्यू आ जाएगी, डिवाइडेड बाय यहाँ से लेके यहाँ तक की वैल्यू हमने ली है आर वन। फिर इसके बाद आपको सिंपली करना है प्लस के क्यू, ये by the positive charge divided by R two, क्योंकि ये dipole है और इसीलिए इनका जो, अ, बेसिकली, अ, मैग्नीट्यूड है दोनों का सेम है, क्योंकि dipole मोमेंट तभी होता है जब दोनों के इक्वल मैग्नीट्यूड हो तो जो एक dipole मोमेंट क्रिएट होता है। तो इसको थोड़ा सा हम ऑर्डर में कर देते हैं। V P is equal to में K Q divided by R two minus K Q by R one, इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं। सॉरी मैं फिर से इसको थोड़ा इस तरीके से लिखूं तो बेटर होगा, माइनस के Q by R one. Okay, so अब हमें यहाँ पे क्या करना है, तो ये आपके पास हो गया वी पी अब आप यहाँ पर के को आप सिंपली कॉमन ले लो, के क्यू को कॉमन ले लिया, डिवाइडेड बाय अब यहाँ पे one by R two and minus of one by R one हो जाएगा। सिंपली आप इस तरीके से लिखोगे एंड आप यहाँ पे जाओगे that will be your V P is equal to, अब आपको सिंपली यहाँ पे क्या करना है, अब देखो कि आप ये देखोगे कि ये जो आर डिस्टेंस है आर वन है, तो हम ये कह सकते हैं कि जैसे मैंने ये पॉइंट इस तरीके से dipole लिया है और बहुत दूर से इस पॉइंट पी से हम देख रहे हैं, तो इट डजेंट मैटर कि हम इस डिस्टेंस आर से लें, आर वन से लें या are to से लें, तो इट डजेंट मैटर। तो हम ये कह सकते हैं कि R one nearly equal to R two और ये आर के इस बीच वाले सेंटर लाइन के बराबर होगा, यानी ये तीनों लाइन एक तरीके से आपस में बराबर ही होगी जब हम एक फार फार डिस्टेंस से ऐसे देख रहे हैं। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं के क्यू डिवाइडेड बाय, इसको एलसीएम ले लेते हैं, तो R one minus of R two divided by R one into R two. अब दोनों को हमने इक्वल प्रूफ कर रखा है, तो हम लिख सकते हैं K Q R one minus R two divide by R square. अब ये है कि अब दोनों चीज़ बराबर है तो दोनों इक्वल है, तो अगर ज़ीरो हो जाएगा तो ज़ीरो डिवाइडेड बाय ज़ीरो, तो एक तरीके से Potential ज़ीरो ही आ जाएगा। तो ये तो हमारा रिजल्ट नहीं होगा, क्योंकि आप इस पॉइंट पी को देखो तो ये हल्का सा पॉजिटिव चार्ज की तरफ है और ये नेगेटिव चार्ज से दूर है, तो यानी पॉजिटिव चार्ज के टुवार्ड्स इस पे जो इस पॉइंट पी पे जो Potential होगा कुछ इफेक्ट इस पॉजिटिव चार्ज का तो होगा। तो यहाँ पर हम R one minus R two बराबर इक्वेट नहीं करेंगे। अब थोड़ा सा इस Derivation को थोड़ी सी और इंटरेस्टिंग बनाते हुए हम चलते हैं। तो सबसे पहले कुछ अपना स्पेस बना लेते हैं। तो हम लिखते हैं इधर V P is equal to, अब बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ हम ये करने वाले हैं कि K Q divided by R square. अब आप यहाँ पर एक चीज़ ध्यान से देखोगे, अगर आप ये जो डायग्राम है ये आपके पास है इस तरीके से, ये माइनस क्यू है, ठीक है, एंड ये प्लस क्यू है। तो सपोज करते हैं कि ये दूसरा ये वाला पॉइंट है पी इस तरफ है, तो अगर आप इस चीज़ को अगर आप ध्यान से देखोगे, ठीक है, ये मान लेते हैं एंगल थीटा, इस तरीके से एंगल थीटा, तो ये जो पाथ, ये जो एक्स्ट्रा आ रहा है इसको हम ले लेते हैं डेल्टा आर, जो कि बराबर होगा किसके, R one minus R two के। और ये जो इसका अगर आप इसको ध्यान से देखो, अगर P को आप इस तरीके से रोटेट करो तो क्या होगा, अगर P को आप थोड़ा सा इस तरीके से रोटेट करोगे तो आपके पास ये होगा कि ये जो पॉइंट P है ये कुछ इस तरफ से आ जाएगा और ये जो आपके पास माइनस क्यू है प्लस क्यू है और ये जो आपके पास ये जो लाइन इस तरीके से दिख रही है ये कुछ इस तरीके से होती हुई जाएगी और ये कुछ इस तरीके से हो जाएगी, यानी एंगल कम हो जाएगा। अब आप इसको और रोटेट करोगे तो ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा कि आपके पास ये माइनस क्यू और ये प्लस क्यू और ये एंगल इस तरीके से सीधे एक्सियल पॉइंट पर आ जाएगा, यानी यहाँ पे एकदम थीटा जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको मैक्सिमम मिल जाएगा। इसी तरीके से जो आप P को अगर राइट लेफ्ट साइड, अ, रोटेट करोगे तब इसका जो ओरिएंटेशन होगा वो कुछ इस तरीके से हो जाएगा, यानी ये जो चीज़ होगी वो आपके पास कुछ इस तरफ से आ जाएगी। तो इस बात पे ये डिपेंड करता है, थीटा के इस रोटेशन पे डिपेंड करता है कि इसको हम किस तरीके से रोटेट करें, लेफ्ट रोटेट करें, राइट रोटेट करें। तो ये जो आपका पॉइंट P है एक तरफ से ये एक्सियल में आ जाएगा, फिर आप और रोटेट करोगे ये इक्वेटोरियल पे चला जाएगा, फिर थीटा को और रोटेट करोगे तो ये यहाँ पर आएगा, यानी जिसका जो रोटेशन है और इसकी जो प-, पॉइंट P है ये इस थीटा पर पूरी डिपेंड करती है। तो आप इसको सॉल्व करोगे सो का तो ट्रिग्नोमेट्री यूज करके, तो आपके पास आ जाएगा cos theta is equal to delta R by two A. तो delta R is equal to your cos theta into two A. तो इस वैल्यू को आप यहाँ पे सिंपली पुट कर सकते हो। तो ये आ जाएगा सिंपली आपके पास cos theta into two A. तो ये आपके पास ये वैल्यू आ गई है। And now what you gonna do here, तो आपको सिंपली लिखना है V P is equal to K Q two A cos theta by R square. तो ये आपकी Electric Potential का जो फाइनल रिजल्ट आ जाएगा, this will be your electric potential due to this dipole at the point P, यानी Electric Potential इस पॉइंट P पे इस dipole की वजह से जो होगा वो ये होगा, और ये इसके थीटा यानी इसके जो आप रोटेट करोगे इस बात पे डिपेंड करेगा। अगर आपका थीटा इज इक्वल टू में 90 डिग्री है, आप कॉस की वैल्यू यहाँ पे रखोगे तो कॉस 90 जब रखोगे तो क्या होता है, कॉस 90 जीरो होता है, तो ये जीरो यानी मैक्सिमम पॉइंट पर जो आपको Potential मिलेगी इन दोनों dipole से वो काफ़ी ज़्यादा कम मिलेगी, क्योंकि मैंने पिछली वीडियो में आपको दिखाया था इस तरीके से dipole आप करते हो तो ये जब आपका एक्सियल यानी इक्वेटोरियल पे अगर आप दूर जाते हो तो Potential आपका काफ़ी ज़्यादा दूर होते होते ज़ीरो हो जाता है। इसी तरह अगर आप एक्सियल पर इस तरीके से रोटेट करते हुए आ जाओगे यहाँ इस साइड पे, तो आपके पास कॉस थीटा ज़ीरो होएगी, इसकी वैल्यू वन होती है, तो आपको उस वक्त मैक्सिमम Potential मिलेगा due to the dipole. So that solve. तो आज की वीडियो के लिए इतना, आज के लिए इतना ही। हम नेक्स्ट वीडियो में करने वाले हैं इक्विपोटेंशियल सरफेसेस के बारे में करेंगे एंड Potential Energy के बारे में पढ़ेंगे एंड साथ में हम, अ, पोटेंशियल ग्रेडियंट्स के बारे में पढ़ेंगे और potential energy of a system of charges के बारे में हम भी पढ़ेंगे। और साथ में हम इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग है जो फैराडे केज है इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। So take care, have a nice day and I want to see you in the next one.